Bismillahirrahmanirrahim and Assalamu alaikum. Welcome to Gohar Publishers. This is Hamna Binte Shehzad. Our motto is redefining the geography of education through data resources for conceptual learning. Dear teachers and dear students, आज का हमारा जो वीडियो लेसन है वो है Gohar English for the nursery class का एक कॉन्सेप्ट और कॉन्सेप्ट हमारे पास है सीजन्स यानी कि मौसम। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं डिफरेंट टाइप हमारे पास दरख्त हैं, उनकी डिफरेंट हालत है डिफरेंट सीजन्स में। स्प्रिंग होता है, समर होता है, फॉल होता है और विंटर होता है। तो देखते हैं सीजन्स को। जी, सीजन्स देखते हैं। There are four season in a year. एक साल में चार सीजन्स होते हैं। हर सीजन थ्री मंथ्स का होता है। Four seasons are winter, spring, summer and fall. लेकिन नॉर्मली जैसे ही हमारा अर्थ जो है वो अर्थ प्लैनेट सन के अराउंड घूमता है तो डिफरेंट कंट्रीज़ में सीजन्स चेंज हो जाते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल जब अर्थ के सामने बिल्कुल सन होता है तो उस एरिया में गर्मी आ जाती है, यानी कि उन कंट्रीज़ में गर्मी आ जाती है, और जब दूर होता है तो वहाँ पर सर्दियाँ आ जाती हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में जो गर्मियाँ होती हैं वो प्रोलॉन्ग होती हैं, वो शुरू हो जाती हैं और देर से ख़त्म होती हैं। विंटर का टेन्योर कम होता है। लेकिन कुछ कंट्रीज़ ऐसे कंट्रीज़ होते हैं जहाँ पे थ्री थ्री मंथ्स के सीजन्स इक्वल होते हैं। लेकिन कुछ कंट्री जैसे कि एशियन कंट्रीज़ भी होते हैं वहाँ पे सीजन्स के टेन्योर ज़रूरी नहीं है कि थ्री थ्री मंथ्स के भी हों। और अगर हमारी गर्मियाँ टॉप पे जून जुलाई में होती हैं तो जो ऑस्ट्रेलिया का रीजन है वहाँ पे उधर उस वक्त सर्दियाँ होती हैं, और जब दिसंबर में पाकिस्तान में सर्दी पड़ रही होती है तो ऑस्ट्रेलिया में उस वक्त गर्मी पड़ रही होती है। क्यों? जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो वाला अर्थ का सरफेस सन के ऑपोजिट होगा, उसको बिल्कुल सामने होगा, वहाँ पर गर्मी होगी क्योंकि सन के इर्द गिर्द ही अर्थ घूमेगा। तो विंटर विंटर सीजन से शुरू करते हैं। विंटर दिसंबर में ख़त्म होता है, दिसंबर में स्टार्ट होता है और मार्च तक ख़त्म होता है। आपका एक ऐसा सीज़न होता है जिसमें सूरज देर से निकलता है, बहुत ठंड होती है। विंटर सीज़न में सब गर्म कपड़े पहनते हैं, बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं, स्नोमैन्स भी बनाते हैं विंटर्स में। इसके अलावा मौसम जो होता है वो सर्द होता है। फिर होता है spring season. Spring season basically March में शुरू होता है और अप्रैल तक जाता है, अप्रैल मई तक। लेकिन पाकिस्तान में मई तक जो है अप्रैल की मिड से ही गर्मी आ जाती है, लेकिन ऑल ओवर the world ये ऐसा ही होता है। सनलाइट बहुत अच्छी होती है, फ्लावर्स ब्लूम करते हैं, बहुत सारी बटरफ्लाइज हमें देखने को मिलती हैं, बर्ड्स बहुत ज़्यादा चिपिंग करते हैं। ये एक बड़े मज़े का सीज़न होता है, आप स्क्रीन पे एक पिक्चर के थ्रू देख सकते हो।
नेक्स्ट हमारे पास जो सीज़न होता है, आप उसको अगर देखेंगे कि सीज़न, अच्छा स्प्रिंग में एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि स्प्रिंग की जो फर्स्ट आपका पार्ट होता है वो कोल्ड होता है और आहिस्ता आहिस्ता जैसे स्प्रिंग ख़त्म होने की तरफ जा रहा होता है तब स्प्रिंग थोड़ा सा गर्म हो जाता है। नेक्स्ट समर का सीज़न आता है। समर का सीज़न जो होता है ये स्प्रिंग के बाद आता है। समर सीज़न में बेसिकली डिफरेंट कंट्रीज़ में ये जून में शुरू होता है, लेकिन पाकिस्तान में ये अप्रैल से भी स्टार्ट हो जाता है और ये पाकिस्तान में सबसे लंबा टेन्योर होता है समर का, जो कि एंड ऑफ अक्टूबर तक चलता है। समर में वेदर जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा हॉट होता है, सनलाइट बहुत ज़्यादा होती है, गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है और इसके अलावा बच्चे जो हैं वो स्विमिंग और इस तरह की एक्टिविटीज़ के थ्रू इंजॉय करते हैं। समर के बाद फॉल आएगा। फॉल बेसिकली आपका समर के बाद आएगा। ये एक ऐसा आपके पास सीज़न होता है जो पूरी दुनिया में तो सितंबर से स्टार्ट हो जाता है, लेकिन पाकिस्तान में नॉर्मली अक्टूबर एंड और नवंबर में स्टार्ट होता है। ये इसकी सबसे बड़ी निशानी ये है कि दरख्तों के जो पत्ते होते हैं वो फॉल कर जाते हैं, इसीलिए उसको फॉल का नाम दिया जाता है और ये सर्दियाँ आने से पहले तक रहता है। इस सीज़न में ट्रीज़ अपना कलर भी चेंज कर देते हैं, ये आप देख सकते हैं कि ये फॉल है। आ, ये मिक्स मिक्स वेदर होता है। इसमें अगर धूप थोड़ी सी आ जाए तो हल्की हल्की गर्मी भी लगती है, रातें जो होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कोल्ड होना स्टार्ट हो जाती हैं। अब हम एक क्विज करेंगे, फिर हम देखेंगे बुक का पेज। ठीक है जी, सबसे ज़्यादा साल का कोल्डेस्ट सीज़न कौन सा होता है? ऑब्वियसली विंटर होता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, what season has many different types of weather? कौन सा ऐसा सीज़न है जिसमें वेदर सेट नहीं होता? ऑब्वियसली फॉल। कभी गर्मी भी दिन में लगती है, रात को ठंड, रातें ठंडी हो जाती हैं। और इसके अलावा आपका फेवरेट सीज़न कौन सा है और क्यों? भाई मुझे तो स्प्रिंग सीज़न पसंद है। मुझे स्प्रिंग सीज़न इसलिए पसंद है कि बड़ा अच्छा मौसम होता है, फ्लावर्स बहुत ज़्यादा होते हैं, because I like flowers, butterflies होती हैं, हम इसमें इंजॉय करते हैं। अब चलते हैं बुक के पेज नंबर 61 पे। पेज नंबर 61 पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास चार सीज़न हैं, winter, spring, summer and autumn. Her season की अपनी स्पेसिफिक डिस्क्रिप्शन करेक्टरिस्टिक्स होती हैं। हर सीजन्स के कपड़े भी फ़र्क होते हैं, जैसे कि आप गर्मियों में पतले कपड़े पहनते हो, इसी तरीके से सर्दियों में आप स्वेटर्स वगैरह पहनते हो। स्प्रिंग में अच्छा मौसम होता है, हम इंजॉय करते हैं, बड़े मज़े की आपकी पोलन ग्रेन्स चल रहे होते हैं। साथ फॉल आ जाता है। फॉल में ज़रा थोड़ी सी ठंड हो जाती है तो कोई शॉल या कोई लाइट स्वेटर पहनना पड़ता है। और हर सीज़न का फूड भी अलग होता है। गर्मियों में हम ठंडी चीज़ें खाते हैं like ice cream, fresh juice, watermelon, इनके फ्रूट्स भी फ़र्क होते हैं। मैंगो होता है समर का, विंटर के फ्रूट्स फ़र्क होते हैं, विंटर में हमें ऑरेंजेस मिलते हैं, ठीक है। देन आपको हर सीज़न का फ्रूट भी मिलेगा, क्लोथ्स भी हर सीज़न के डिफरेंट होंगे। ये था आज का वीडियो लेसन। I hope आपको वीडियो लेसन पसंद आया होगा। एक नए वीडियो लेसन के साथ हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।